वेल, तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले कि The Rock के रिटर्न को लेकर और भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट्स देखने को मिली है कि हमें उनका रिटर्न ROYAL RUMBLE के अंदर देखने को मिलेगा। इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं कि DUSTIN RHODES Seth freaking Rollins से बिल्कुल भी खुश नहीं है आज के मंडे नाइट रॉ के सेगमेंट के बाद, तो इसको भी लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में भी डिस्कस करेंगे। एंड BROCK LESNAR को चैलेंज करते हुए दिखाई दिए हैं एक बार फिर से एक काफी बड़े सुपरस्टार, तो इस सुपरस्टार के बारे में बात करेंगे। एंड ऑल्सो और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं सबसे पहले ROYAL RUMBLE को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि The Rock को लेकर काफी बड़ी अपडेट हमें यहां पर देखने को मिली थी कुछ दिन पहले, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था कि हमें the people's champ the Brahma bull the Rock का रिटर्न देखने को मिलेगा ROYAL RUMBLE 2023 के अंदर। तो इसको लेकर एक और अपडेट देखने को मिली है गिव मी स्पोर्ट्स की तरफ से। लुइस डेंजर यहां पर रिपोर्ट करते हुए दिखाई देते हैं कि हमें The Rock देखने को मिलेंगे ROYAL RUMBLE 2023 के अंदर, इसके चांसेस काफी अच्छे खासे हैं। तो ऐसा कुछ यहां पर लुइस डेंजर का कहना था The Rock के रिटर्न को लेकर। इसका मतलब यह है कि चांसेस काफी ज्यादा कि जो The Rock हैं उनका हमें रिटर्न ROYAL RUMBLE के अंदर ही देखने को मिलेगा। अब डब्ल्यू जो कि The Rock के रिटर्न को लेकर क्या कुछ प्लान्स बनाती है, क्या ROYAL RUMBLE के अंदर हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, तो The Rock ही हमें ROYAL RUMBLE को जीतते हुए भी दिखाई देंगे। तो इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में भी अगर बात करें तो जैसा कि आप यहाँ पर ऑड्स भी देख सकते हो, तो ऑड्स के अंदर भी The Rock हमें काफी ज्यादा दूर नहीं है, वो हमें नंबर सिक्स पे देखने को मिल रहे हैं, यानी कि कोडी रोड्स नंबर वन पे फेवरेट है कि वो हमें ROYAL RUMBLE जीतते हुए दिखाई देंगे। लेकिन छठवें नंबर पे The Rock भी है और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि पिछले साल BROCK LESNAR भी छठवें ही नंबर पे थे और कब हमें फेवरेट होते हुए दिखाई दे चुके थे बैटिंग ऑड्स के अंदर, जैसे ही ROYAL RUMBLE नजदीक आया था BROCK LESNAR नंबर वन पे आ चुके थे। तो ऐसा हमें The Rock के साथ में भी पॉसिबल होते हुए दिखाई दे सकता है और मे बी The Rock ही हमें ROYAL RUMBLE अगर उनके लिए प्लान्स बनाए जाते हैं तो The Rock हमें ROYAL RUMBLE जीतते हुए भी दिखाई देंगे। और अगर ऑड्स की बात करें तो भाई काफ़ी ज़्यादा जल्दी से हमें सुपरस्टार फेवरेट भी होते हुए दिखाई देते हैं और काफ़ी ज़्यादा जल्दी हमें सुपरस्टार्स नीचे भी आते हुए दिखाई देते हैं। तो ऐसे में हम लोग कह सकते हैं कि मे बी The Rock के चांसेस बन सकते हैं कि ROYAL RUMBLE के अंदर अगर रिटर्न करते हैं और रिटर्न करके वो ROYAL RUMBLE के मैच के अंदर देखने को मिले, तब तो समझ जाना कि चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि हमें The Rock मैच को जीतते हुए दिखाई देंगे। अब लेट्स सी यहाँ पर डब्ल्यू क्या कुछ करते हुए दिखाई देती है। इन सारी थिंग्स के ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं वो मुझे कमेंट के अंदर जरूर बता देना। क्या The Rock का ROYAL RUMBLE जीतना काफ़ी सही रहेगा Roman Reigns को चैलेंज करने के लिए या फिर नहीं, क्योंकि यही एक रास्ता भी बनता है डब्ल्यू के पास में, क्योंकि अगर कोई दूसरा ROYAL RUMBLE जीतता है तो भाई दूसरे सुपरस्टार को भी चैलेंज करना पड़ जाएगा Roman Reigns को, क्योंकि Roman Reigns के पास में दोनों टाइटल है। अब देखना यही इंटरेस्टिंग रहेगा कि भाई डब्ल्यू हमें इस थिंग से कैसे डील करते हुए दिखाई देती है।
बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि DUSTIN RHODES की तरफ से। तो DUSTIN RHODES जो कि अभी आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर हमें Seth Rollins का कमेंट देखने को मिला था कोडी रोड्स के ऊपर, यानी कि प्रोमो कट करते हुए दिखाई दिए थे, जहां पर Seth Rollins का ये कहना था कि वो कोडी रोड्स का पीछा नहीं छोड़ेंगे और कोडी रोड्स उनका पीछा नहीं छोड़ेंगे। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला था Seth Rollins की तरफ से। और ऑल्सो ऐसा ही कुछ हमें थियरी के साथ में भी करते हुए दिखाई दे सकते Seth Rollins, जब तक हमें Seth Rollins अगर जीतते नहीं है तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर Seth Rollins कहते हुए दिखाई देते हैं। तो इसी को लेकर हमें DUSTIN RHODES की तरफ से भी ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर DUSTIN RHODES Seth Rollins को टैग करते हैं और टैग करने के बाद जैसा कि आप लोग देख ही सकते हो बीच की उंगली दिखाते हुए दिखाई देते हैं। सो DUSTIN RHODES के इस इमोजी के बाद तो क्लियरली हमें देखने को मिल रहा है कि जो DUSTIN RHODES हैं वो बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है Seth Rollins के कॉमेंट से। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की ही तरफ से। तो Seth Rollins का हमें रिसेंट में इंटरव्यू देखने को मिलता है ब्लीचर रिपोर्ट के साथ में, जहां पर वो शील्ड के रियूनियन को लेकर मिसमैनेजमेंट की बात करते हुए दिखाई देते हैं, जो कि हमें 2017 के टीएलसी के आसपास में देखने को मिला था, जहां पर Seth Rollins का यह कहना था कि फिलहाल उस टाइम पे हमने जो कि फर्स्ट टाइम द शील्ड का रियूनियन देखने को मिल रहा था तीन साल बाद, यानी कि 2014 में शील्ड टूटी थी और फर्स्ट टाइम एवर हमें पूरी शील्ड का रियूनियन देखने को मिल रहा था और फर्स्ट एवर हमें मैच देखने को मिलने वाला था पूरी द शील्ड का टीएलसी के अंदर। लेकिन वहां पर हमें क्या देखने को मिलता है कि कर्ट एंगल देखने को मिलते हैं Roman Reigns की बीमारी की वजह से। देन इसके बाद हमें क्या देखने को मिलता है कि जो कर्ट एंगल थे वो कर्ट एंगल हमें जो कि शील्ड के गियर के अंदर देखने को मिलते हैं। ये चीज़ Seth Rollins को उतनी अच्छी नहीं लगी थी, तो ये कुछ हमें यहाँ पर Seth Rollins कहते हुए दिखाई देते हैं कर्ट एंगल को लेकर। सो Seth Rollins का यही कहना है कि इतने सालों बाद जब द शील्ड का रियूनियन देखने को मिला, जब फर्स्ट मैच हम लोग लड़ने गए उसी टाइम पे हमें जो कि Roman Reigns तो नहीं देखने को मिले, लेकिन फिर भी कर्ट एंगल आए और कर्ट एंगल हमारे साथ मैच लड़ सकते थे, लेकिन शील्ड का गियर पहनना वो Seth Rollins को बिल्कुल भी आइडियल नहीं लगा। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर Seth Rollins की तरफ से देखने को मिलता है। तो वेल इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है भाई, कमेंट के अंदर जरूर बता देना। वैसे ये जो टाइप था हमें ये सिचुएशन के टाइप में ही ये थिंग देखने को मिली, नहीं तो अगर Roman Reigns ठीक होते तो हमें शायद से Roman Reigns की पूरी शील्ड देखने को मिलती, यानी कि पूरी शील्ड हमें देखने को मिलती, ना कि कर्ट एंगल ही देखने को मिलते। वेल, जो भी हुआ सही हुआ। और आपका क्या थॉट्स है भाई कमेंट के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के मैच के बैटिंग ऑड्स को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यूएस टाइटल का जो मैच हमें कंफर्म होते हुए दिखाई दिया है सर्वाइवर सीरीज 2022 के अंदर, तो इसको लेकर बैटिंग ऑड्स भी देखने को मिल चुकी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो बैटिंग ऑड्स के अंदर Seth Rollins काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है और थियरी और बॉबी लैशली जो कि टाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि Seth Rollins मतलब जीतते हुए दिखाई दे सकते हैं इस मैच को, अपनी यूएस टाइटल को वो रिटेन करते हुए दिखाई देंगे और थियरी और बॉबी लैशली इनके जीतने के चांसेस बहुत कम है। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर इस बैटिंग ऑड्स के अंदर देखने को मिल रहा है। वेल इस थिंग के ऊपर आपके क्या थॉट्स है, क्या Seth Rollins हमें सही में अपनी टाइटल को रिटेन कर लेंगे या फिर हमें कोई और सुपरस्टार जीतते हुए दिखाई देगा, थियरी या फिर बॉबी लैशली, वो मुझे कॉमेंट के अंदर जरूर बता देना।
बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है the beast incarnate Brock Lesnar की तरफ से। तो ब्रॉक लेसनर को चैलेंज करते हुए दिखाई देते हैं बॉबी लैशली एक और मैच के लिए, जहां पर बॉबी लैशली का हमें रिसेंट में इंटरव्यू देखने को मिलता है एनबीसी 10 के साथ में, जहां पर उस इंटरव्यू के अंदर बॉबी लैशली कहते हुए दिखाई देते हैं कि फिलहाल के टाइम पे मेरा वन है बॉबी लैशली का, यानी कि बॉबी लैशली ने एक मैच जीता है, और ब्रॉक लेसनर का वन है, यानी कि the beast incarnate Brock Lesnar ने भी एक मैच जीता है। तो ऐसे में यहाँ पर बॉबी लैशली का ये कहना है कि थर्ड मैच होना जरूरी है और इसमें पता चलना चाहिए कि हमें कौन सुपरस्टार जीतते हुए दिखाई देगा। तो ऐसा कुछ यहाँ पर बॉबी लैशली का कहना था और वो चाहते हैं कि थर्ड मैच हो और थर्ड मैच के अंदर वो बॉबी लैशली जो है वो ब्रॉक लेसनर को काफ़ी बुरी तरीके से हराएंगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर बॉबी लैशली का कहना था। एंड बॉबी लैशली का ये भी कहना था कि मैंने सऊदी अरेबिया के अंदर ब्रॉक लेसनर को काफ़ी अच्छा खासा बीटिंग दी थी, तो हो सकता है कि आने वाले समय में जब Brock Lesnar versus Bobby Lashley again देखने को मिले, उस मैच के अंदर ब्रॉक लेसनर को बॉबी लैशली काफ़ी बुरी तरीके से हराते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ऐसा कुछ यहाँ पर बॉबी लैशली की तरफ से देखने को मिलता है रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर। और बॉबी लैशली चाहते हैं कि थर्ड मैच देखने को मिले और जिस मैच के अंदर बॉबी लैशली ब्रॉक लेसनर को हराकर प्रूव करे कि वही असली विनर है ब्रॉक वर्सेस बॉबी में, और वो काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर है ब्रॉक लेसनर से। तो ये कुछ हमें यहाँ पर बॉबी लैशली की तरफ से देखने को मिलता है। वेल, इन सारी थिंग्स के ऊपर आपके क्या थॉट्स है? और यहाँ पर सीधा सीधा बॉबी लैशली चैलेंज करते हुए दिखाई दे रहे हैं जो कि ब्रॉक लेसनर को थर्ड मैच के लिए। तो इस थिंग के ऊपर आपके क्या थॉट्स है, क्या ओपिनियन है, वो मुझे कमेंट के अंदर जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।